Jeevan Sansar को सब्सक्राइब कीजिए, पास में बने बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए। दोस्तों काफ़ी लोग हैं या फिर काफ़ी मेल ऐसे होते हैं जिनकी दाढ़ी सही तरीके से नहीं आती, दाढ़ी की ग्रोथ नहीं होती पूरी। काफ़ी बार ये उनकी मर्दानगी पे एक सवाल बन जाता है। वो चाहते हैं कि वो अच्छी दाढ़ी आए, घनी दाढ़ी आए। तो अगर इस तरीके के आपका इशू है और आपका सपना है घनी दाढ़ी लाने का, अच्छी पूरी दाढ़ी लाने का, तो प्लीज़ आज की हमारी इस वीडियो और इस नुस्खे को देखिए और फॉलो कीजिए, क्योंकि आपको इस प्रॉब्लम में काफ़ी हेल्प करेगा। दाढ़ी मेनली दोस्तों जो होती है तो आपके अगर हार्मोन में किसी तरीके की कमी रह जाती है तो, या फिर हेरिडिटी जेनेटिक्स की प्रॉब्लम की वजह से मेनली रहता है कि दाढ़ी की कमी होती है या फिर दाढ़ी घनी नहीं आती, या फिर काफ़ी बार आपने देखा होगा कुछ लड़के जिनकी दाढ़ी पैचेस में आती या एज की सही समय पर नहीं आती, काफ़ी एज के बाद दाढ़ी आती। तो इस तरीके की कोई भी प्रॉब्लम है तो हमारे इस नुस्खे को फॉलो कीजिए, आपको काफ़ी हेल्प देगा। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले तो आपको लेना है जैतून का तेल। जैतून का तेल इस तरीके की समस्याओं में काफ़ी लाभदायक है, खासकर अगर आपकी दाढ़ी नहीं आती तो आप इससे मसाज भी रेगुलरली करेंगे तो आपको हेल्प करेगा। सबसे पहले आप जैतून का तेल लीजिए, एक से डेढ़ चम्मच आप जैतून का तेल देखिए इस तरीके से ले लीजिए, मैंने लेके रखा है। इसके साथ में दोस्तों आपको चाहिए पुदीना के जो सूखे पत्ते रहते हैं, आप उसका एक पाउडर जैसा इस तरीके से बना लीजिए और आप एक से डेढ़ चम्मच इस पाउडर का उपयोग कीजिए। इसमें ये काफ़ी हेल्प करता है आपकी दाढ़ी ना आने की प्रॉब्लम में, इस तरीके की चीज़ों में। और अब आप इसको अच्छे से यूँ मिला लीजिए, देखिए इस तरीके से। सॉरी दोस्तों पीछे बैकग्राउंड डिस्टर्बेंस के लिए। दोस्तों इस तरीके से आप इसको एक मिक्सचर अच्छा सा पेस्ट बना लीजिए। और दोस्तों इसमें आपको एक लास्ट चीज़ और डालनी है जो कि आपकी स्किन के लिए और आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, वो है विटामिन ई। तो आप इसमें विटामिन ई का कैप्सूल लीजिए, देखिए विटामिन ई का कैप्सूल आप डालिए। आपके पास अगर विटामिन ई अवेलेबल नहीं हो दोस्तों तो आप चाहें तो बादाम का तेल का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उसमें भी काफ़ी मात्रा में विटामिन ई होता है। आप इसमें विटामिन आप दोस्तों इस तरीके से आप इसमें विटामिन ई का इस तरीके से आप इसमें विटामिन ई डाल लीजिए पूरे, देखिए इस तरीके से विटामिन ई डाल लीजिए और बाद में आप इसको अच्छे से मिला लीजिए। तो विटामिन ई आपकी स्किन और दाढ़ी सबके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। और अभी जो दोस्तों आपने पेस्ट बनाया या जो आपने वन टू थ्री दोस्तों अभी जो आपने पेस्ट बनाया या जो मिश्रण बनाया, आप इसको लीजिए और आप आपकी जो दाढ़ी का एरिया है, फेस का एरिया है, आप उस पर लगाइए। पहले आप अपने फेस को धो लीजिए और फिर इस पेस्ट को आप इस तरीके से अच्छे से अपनी दाढ़ी के एरिया पे लगा लीजिए और लगा के आप एटलीस्ट पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए छोड़ दीजिए। थोड़ी मसाज करते हुए लगाइए आप उस एरिया पे और उसके बाद आप उसको छोड़ दीजिए पंद्रह से बीस मिनट के लिए और बाद में आप आपके फेस को अच्छे ठंडे पानी से धो लीजिए। और ऐसा आप दोस्तों रेगुलरली एटलीस्ट सप्ताह में तीन से चार बार ज़रूर कीजिए। तो आप देखेंगे कि पंद्रह दिन या महीने भर में आपको हल्का हल्का असर, और अगर आप रेगुलरली करेंगे तो ये आपकी दाढ़ी में काफ़ी फ़ायदा देगा, आपको घनी काली दाढ़ी लाने में। और अगर आपकी दाढ़ी पैचेस में आती तो उसमें भी काफ़ी हेल्प देगा और आपकी दाढ़ी भी जल्दी ग्रो होने लगेगी। तो दोस्तों प्लीज़ बताइए आपको नुस्खा कैसा लगा और इस तरीके की दूसरी वीडियो नुस्खे देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें दोस्तों। धन्यवाद।